Hello student, I am Gami Safira. Welcome to my online class subject Hindi standard six. आज हम चैप्टर नंबर एट देखेंगे। चैप्टर का नाम है जलाते चलो। इस कविता में कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी मानव को इस पृथ्वी से अज्ञान को दूर करने की प्रेरणा दे रहे हैं। निरंतर प्रयत्न करते रहने और रास्ते की बाधाओं का सामना करने से एक दिन अवश्य ही इस धरती से अज्ञान का अंधेरा दूर हो जाएगा, ये हमें बताते हैं। पहले हम चार चार पंक्तियाँ पढ़ेंगे और इन पंक्तियों को समझने का प्रयत्न करेंगे। जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा। जला दीप पहला तुम्ही ने तिमिर की चुनौती प्रथम बार स्वीकार की थी। तिमिर की सरित पार करने तुम्ही ने बना दीप की नाव तैयार की थी। बहाते चलो नाव तुम यह निरंतर, कभी तो तिमिर का किनारा मिलेगा।
कवि कहते हैं कि तुम्हारे जैसे ही अनेक लोगों ने इस अज्ञान के अंधेरे को दूर करने का प्रण किया और एक चुनौती मानकर अज्ञान रूपी अंधकार की नदी को ज्ञान की नाव पर सवार होकर पार किया था।
इन भावपूर्ण पंक्तियों में कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी ने भविष्य के जो कर्णधार वो कौन है? हमारे छात्र। तो उनको संबोधित किया गया है और अशिक्षित लोगों को शिक्षा और ज्ञान दिया।
अर्थात अज्ञानी कवि कहते हैं कि इस विश्व में चारों ओर इस कार्य को तुम आगे बढ़ाओ, तभी इस संसार से अज्ञान और अशिक्षा को समाप्त किया जा सकता है कि बढ़ाते चलो नाव तुम यह निरंतर।
अज्ञान और अशिक्षा के कारण लोग भटकते रहते हैं। तुम आगे बढ़ो और भटके हुए लोगों को ज्ञान का प्रकाश दो और जिससे वे जीवन में सही रास्ते पर आगे बढ़ पाए।
इस नाव को तुम, ये परंपरा को तुम भी आगे बढ़ाते चलो और तभी हम अशिक्षा को समाप्त कर सकते हैं।
आगे देखेंगे। युगों से तुम्ही ने तिमिर को शिला पर दिए अगिनित है निरंतर जलाए। समय साक्षी है कि जलते हुए दीप अगणित तुम्हारे पवन से बुझाए, मगर बुझ स्वयं ज्योति दे गए वे, उसी से तिमिर को उजाला मिलेगा। इन काव्य पंक्ति में कवि कहते हैं कि इस धरती पर तुम्हारे जैसे अनेक साहसी और विचारशील लोगों ने पत्थर जैसे कठोर अज्ञान के अंधकार को नष्ट करने के लिए बार बार कोशिश की। दिए अगिनित है निरंतर जलाए, यानी बार बार वो अंधकार को मिटाने के लिए कोशिश की। उनके इस कार्य में बहुत रुकावट आई। अगिनित तुम्हारे पवन से बुझाए, यानी कि वो बहुत सारी मुसीबत उनके जीवन में आई, मगर समय इस बात का गवाह है कि ज्ञानी जनों ने अंधकार को दूर करने के लिए ज्ञान के दीप जलाए, जिन्हें तेज हवाओं ने बार बार बुझा दिया। ज्ञानी महापुरुषों ने जो मार्ग दिखाया था, उसी पर चलकर तुम भी अंधकार से लड़ सकोगे। इस काव्य पंक्ति में कवि कहते हैं कि मगर मुझ, मगर बुझ स्वयं ज्योति दे गए वे, उसी से तिमिर को उजाला मिलेगा। कि जिस तरह से वो भी हर सिचुएशन में लड़ना और हर सिचुएशन में वो लोग सामना करते थे और वो खुद बुझ गए और हमें तिमिर ज्योति दे गए, उसी तरह से हमें भी यही प्रयत्न करना है कि इस जगत में क्या करना है, अंधकार को, अज्ञान रूपी अंधकार को दूर करना है और ज्ञान का उजाला हमें फैलाना है। दिए और तूफान की यह कहानी चली आ रही है, चलती रहेगी। जली जो प्रथम बार लौ दिए की स्वर्ण सी जली और जलती रहेगी। रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, तभी तो निशा को सवेरा मिलेगा। द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। वाह, बहुत अच्छा कवि ने कहा है कि ज्ञान रूपी दीपक को अज्ञान रूपी तूफान सदा ही बुझाने की कोशिश करता है, तो भी वो दीपक जलता ही रहता है। दीपक साहस से के साथ तूफान का सामना करता है। उसी तरह से हमें भी हर सिचुएशन में वो दिए की तरह हर सिचुएशन में हर तूफान का सामना, हर मुसीबत का सामना करना चाहिए और जलता ही रहता है। उसी तरह से हमें स्थिर रहना चाहिए उस सिचुएशन में। इसी तरह महापुरुषों ने ज्ञान का दीपक जलाकर लोगों के जीवन को प्रकाशित किया है। यह ज्ञान दीप सदा जलता रहेगा। ज्ञान के प्रकाश का यह कार्य निरंतर चलता रहना चाहिए, तभी इस पृथ्वी पर छाई हुई अज्ञान रूपी रात समाप्त होगी और ज्ञान का सवेरा आएगा। कि जिस तरह से अभी पन अभी कोरोना का जो समय है, तो उस समय में क्या होता है, हर इंसान, हर बच्चे को एजुकेशन नहीं मिल रहा है, तो हर टीचर्स क्या करते हैं कि कभी भी कोई भी सिचुएशन में तो उन टीचर को भी बहुत प्रॉब्लम होती है, तो भी वो टीचर्स क्या करते हैं, अज्ञान रूपी जो बादल छाए हैं ये पृथ्वी पर, तो वो टीचर अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए हर सिचुएशन से लड़ती है और ज्ञान का दीपक जलाकर आप लोगों को जो टीचिंग करवाते हैं टीचर स्कूल है ना, तो हमें ये एहसान उन लोगों का नहीं भूलना चाहिए। और उसी तरह से वो टीचर भी, ऐसे बहुत सारे टीचर्स हैं इस विश्व में जो आधे टीचर्स तो क्या कर रहे हैं, बच्चे भी ऐसा प्रयत्न करते हैं कि बच्चों को ज्ञान चाहिए तो बच्चों के घर नेटवर्क नहीं आ रहा है तो बच्चे खेत में जाकर जो वो झोपड़ी होती है वो बनाकर एजुकेशन ले रहे हैं ना। तो उन लोगों को भी कितनी सारी बाधाएँ आ रही होगी और टीचर्स को भी कितनी सारी बाधाएँ आती होगी। तो कोई कोई टीचर्स तो पेड़ ऊपर बैठ कर पढ़ा रहे तो कोई टीचर्स का नेटवर्क नहीं आ रहा है तो वो अपने खुद से घर से अलग ऐसे जगह पर जाकर पूरा अपना काम काज छोड़कर वहाँ बच्चों को पढ़ाते हैं। तो इस तरह से इस पृथ्वी पर जो अज्ञान का अंधेरा है वो क्या हो जाएगा, ऐसे जो टीचर्स हो गए वो अपना काम अच्छी तरह से काम करेंगे तो अज्ञान रूपी अंधकार दूर हो जाएगा। ये भी हमें ये सीखना चाहिए और हमें हमेशा ज्ञानी बनना चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करेंगे तो इसी तरह से जिस तरह से यहाँ ज्ञान को प्रकाश और अज्ञान को अंधकार का प्रतीक मानकर दिए का रूप बांधकर प्रकाश या ज्ञान फैलाने की बात की गई है, उसी तरह से हम भी एक दिए की तरह बनेंगे, है ना। और इसीलिए ज्ञानी के लिए कहा जाता है कि knowledge is the best power, है ना। तो हमारे पास नॉलेज होगा तो सारी दुनिया हम हमारे पास आकर झुकेगी और नहीं होगा तो हमें कोई इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाएगा। इसीलिए आपको मम्मी पापा भी बोलते हैं कि अच्छी तरह से पढ़ाई करना चाहिए, है ना। तो आप भी आज से अच्छी तरह से पढ़ाई करेंगे और ज्ञान प्राप्त करेंगे। ज्ञान प्राप्त करना मीनिंग ये नहीं होता कि सिर्फ स्कूल में स्कूल में से जो बुक्स है वो ही ज्ञान प्राप्त करो, मगर बहुत सारे ये पूरे विश्व में बहुत सारी बुक्स है, उनका भी ज्ञान प्राप्त करना, हर बात का हमें नॉलेज होना चाहिए।
तो बच्चों, आज आपका होमवर्क है मौखिक और लिखित क्वेश्चन आंसर आपको हिंदी की नोटबुक में लिखना है और जो स्वाध्याय के जो क्वेश्चन आंसर है भाषा स्वच्छता के, वो हिंदी की टेक्स्ट बुक में लिखना है। ये पीडीएफ मैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दूँगी। Thanks watching my video.